आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं exercise 3C का question number 4 fraction है ठीक है सबसे पर इसकी statement करेंगे add the following fractions, fractions को add करना है आप देख सकते हैं, सबके denominator एक जैसे हैं, ठीक है, तो easily add हो जाएंगा ये, ठीक है ना? जी, यहाँ पर आपके पास question number A, 3 by 4 plus 1 by 4, दोनों के denominator सेम थी सिर्फ हमने numerators को add करना था, 3 or 1, 4, 4 by 4 आगे, ये cancel होगे, और 1 आपके पास answer आगया, ठीक है? 3 by 15 plus 8 by 15 is squared कि 11 by 15 आगया, ठीक है, 5 by 1, 5 by 6 plus 1 by 6, 6 denominator, जी आगेगा, 5 by 1, 6, दोनों आपस में cancel हो जाएंगे, और आपके पास 1, ठीक है? Next question D, 9 by 10 plus 3 by 10, 9 over 3 is equal to 12 over 10, एसे ही रहेगा, इना मेन अपके पास, 7, 8, 9, 10, 10 by 22, ठीक है? जी, तो आप है मार पास question number 5, add this mixed fraction, giving your answer in its lowest term, इतने fractions को add करना है, और इसका answer जो है, वो अपने lowest term में बताना है, ठीक है, first question solve करते हैं हम, ठीक है? यह है आपका question number 8, आप इसको solve करने के दो methods हैं आपके पास, ठीक है? मैं आपको दोनों methods यहाँ पर बताते हैं, आपको जो easy लगे आपको कर लें, ठीक है? सबसे पहले तो हमारा वही method है, 5 multiply by 5, add 3 is equal to 28 by 5, यूँकर denominator दोनों के सेम है, ठीक है, easily आजाएंगे, 5 to 10, 1, 11, 11 by 5, आप denominator सेम अने के दोनों को करने हैं, हमने plus, 39 आपके पास answer आया, 39 by 5 cancel नहीं होते तो हम इसको करेंगे, divide, 5, 7 to 35, 9 out of 5, 4, ठीक है? तो क्या है, आपके पास 7 hole number 4 by 5, ठीक है? अब दूसरा method है ये, इसमें क्या करना है? आपने सिर्फ fractions लेंगे, ठीक है? ठीक है, ठीक है? अब दी नामिनिट्र सेम अने के विज़े से दोनों easily add होगे, क्या answer आया, 4 by 5, ठीक है? अब ये further cancel होते हैं तो आप कर लेंगे, नहीं cancel होते तो आप नहीं करेंगे, ठीक है? पर यहाँ पर मैंने equal जाला और ये दो hole number जो आपको नजर आ रहे हैं, ये simply मैं ये लिखे हैं और इनको add कर लिया है, 7, तो आपके पास answer आजाएगा, 7 hole number 4 by 5, ठीक है? दोनों के answers same है, ठीक है? ये method चाहें तो ये method चाहें तो ये method चाहें तो ये method चाहें तो ये गर लें, ठीक है? आज हम इस method से question करेंगे, ठीक है? इस method से. जी, तो आब आगे हमारा पस D part, D part में सबसे पहले मैंने fractions को solve किया है ठीक है, 3 by 8, 1 by 8 अब denominator दोनों के same थे, इसलिए दोनों easily add हो गए ठीक है, 4 by 8 अब यहाँ पर फर्टे cancel हो रहे हैं, कहाँ भे 2 के रेमा में 2 to the 4, 2 to the 8 ठीक है, अब 2 by 4 भी cancel हो रहे हैं 2 to the 2, 2 to the 4 अब यहाँ cancel नहीं हो रहे हैं, ठीक है, fraction आपकी solve हो गई अब आप all number के जर्फ रहेंगे 2 plus 3, नीचे ही मैंने यहाँ पर लिख लिए है 2 plus 3 is equal to 5 5, 1 by 2 यह आपकी fraction में answer नीकल हो गई और lowest term में भी आगया, ठीक है अब ए question number C 5 by 9 fraction है, 1 by 9 fraction है, 9 है इसे ही लेगा, 5, 4, 1, 6 आजाएगा यह cancel हो जाएगे 3 की table में दोनों cancel हो ठीक है 3, 2, 6, 3, 3, 9 2 by 3 के आगे और cancel नहीं हो रहे है whole number आगे 4 plus 3 is equal to 7 ठीक है, 7 whole number 2 by 3 ठीक है next है आपके पास question number D 7 by 10 ठीक है plus 1 by 10 नीचे ऐसा ही आजाएगा 10 ऐसी चला जाएगा 7, 1, 8, 8 to 10 divide हो रहे है 2, 4, 2, 5, 2, 5, 10 4 by 5 divide नहीं, cancel नहीं हो रहे है ठीक है, इसको अब हम fraction को solve कर चुके हैं whole number के बारी 9 plus 2, 9, 10, 11 आगे आपके पास 11 whole number 4 by 5 ठीक है answer फिर आगेगा question number E 1 by 10 plus 7 by 10 fraction नीचे आगे 10 ऐसी आगेगा 7, 1, 1, 8 अब ये चैंसल हो रहे है बाए 10 2, 4, 8, 2, 5, 10 ठीक है 2 plus 3 हमने नीचे उतार लिया है और 5 आगे 5 phone number 4 by 5 this is your answer अब है मरवास question number F question number F को भी वैसी solve हो हैंगे दोनों fractions हमने नीचे आहां पे लिखनें अब denominator same होने के चैंसे easily add हो गए अब दोनों एक ही table पर cancel हो गए तो आपके पास आगे है यहां 1 ठीक है अब whole number solve कर लेते हैं 8 plus 2 is equal to 10 अब fraction नहीं है no problem आप simply इस whole number को और इस whole number को लेंगे इन दोनों को add कर देंगे 11 आज़ेगा आपके पास ठीक है अब है G 3 by 8 plus 3 by 8 यह add हो गए 6 by 8 cancel हो गए 2 पे 2, 3 6, 2, 4, 7, 8 3 by 4 cancel नहीं होता whole number आगे 1 plus 2 is equal to 3 3 whole number 3 by 4 is your answer ठीक है 8 7 by 10 3 by 10 7, 8, 9 10 आगया 10 और 10 cancel हो गए 1 आगया आगया आपके पास 6 plus 3 whole number आगया 9 answer आगया उसका फिर 9 और इस 1 को add कर दिया थो आगया आपके पास 10 ठीक है अब question निबर 6 जी तो आप है माँआपस question निबर 6 question number 6 solve करने के लिए हमने सबसे पहले question उताव लिए ठीक है 11 by 12 5 by 12 denominator same रहेगा 11 में 5 minus गए तर आपके पास आता है 6 अब इसको cancel किया 6 के तेमल में 6 1 the 6 6 to the 12 ठीक है next question है 7 by 12 minus 1 by 12 ठीक है इसका भी denominator same रहेगा 7 में 1 minus 6 आगया और cancel करने के बाद bypass आया हम 1 by 2 6 के उपर टेबल पर cancel हो गई आपका ठीक है फिर है 14 by 15 19 by 15 14 में से 9 minus कि 5 5 आप 5 by 15 आपके आपके ये 5 पे cancel हो गई 5 आप 5 5 थी सा 15 ठीक है 12 by 13 2 by 13 13 ऐसे रहेगा 12 में से 2 minus कर देंगे तो आज आज आपके पास 10 अभी ये fraction cancel नहीं हो रही तो यही आपका अंसर है ठीक है I hope आप लोगों कुझा जागिया होगा इंशाला फिर मिलोंगी अपमे नेक्स वीगियो में तब तके Allah अपिस